नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि हमें जो अपनी जो गाड़ी का coolant होता है तो हमें उसमें दोस्तों वाटर मिक्स करना चाहिए या फिर distilled water मिक्स करना चाहिए। तो दोस्तों, आमतौर पर आप जब भी या अपनी गाड़ी का coolant लेने जाएंगे तो दोस्तों जो दुकान वाला होगा तो दोस्तों वो हमेशा ही आपको यही बोलेगा कि जो coolant है तो इसमें नॉर्मल पानी मिक्स कर दीजिए, या फिर दोस्तों जो आपका मैकेनिक होगा तो वो भी आपको जो नॉर्मल वाटर होता है तो वो ही डालने के लिए बोलेगा। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हमारे यहाँ पर हम लोग इतने अवेयर नहीं हैं कि हमें जो अपना जो coolant होता है तो उसमें distilled water मिक्स करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों जो distilled water होता है तो दोस्तों ये बिल्कुल दोस्तों ये साफ़ पानी होता है, तो दोस्तों इसमें कोई भी इम्प्योरिटी वगैरह नहीं होती। तो दोस्तों ना ही इसमें कोई कंपाउंड ऐसा कंपाउंड होते हैं दोस्तों जो हमारे जो radiator सिस्टम है तो उसको चोक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये नॉर्मल वाटर होता है बिल्कुल दोस्तों, इसमें कोई भी इम्प्योरिटीज़ नहीं होती। तो दोस्तों जो हम tap water यूज़ करते हैं तो दोस्तों उससे जो हमारा radiator सिस्टम होता है तो दोस्तों वो चोक हो सकता है। और दोस्तों कई बार जो जो गाड़ी का हमारा ब्लॉक होता है जहाँ फिर radiator होता है तो दोस्तों उसमें जंग भी लग सकता है, रस्ट लग सकता है। तो दोस्तों इसलिए आप जब भी अपनी गाड़ी का coolant चेंज करवाएं तो दोस्तों coolant के साथ distilled water ज़रूर यूज़ करें। तो दोस्तों इसको बैटरी वाटर भी बोलते हैं। तो दोस्त प्योर distilled water या फिर प्योर coolant मत यूज़ करें, हमेशा इनका जो मिक्स कर कर ही इनको यूज़ करें। तो दोस्तों होप करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।